Hello friends, welcome back. Hope you all are doing well. मैं हूँ Rimi. इस वीडियो पे आप देखेंगे ये बहुत बहुत गॉर्जियस सूट पेंटिंग। इसको मैंने एक फ्रंट स्लिट कुर्ती के ऊपर किया है। आप कोई भी सूट के ऊपर, कुर्ती के ऊपर इसको ट्राई कर सकते हैं। So let's start it.
तो देखिए यहाँ कुर्ती के ऊपर हमें कर लेना है और यहाँ फेविक्रिल की ये है सिल्वर डस्ट और ये है बाइंडर। ये दोनों ही आपको मार्केट में बहुत इजीली मिल जाएगी। और ये दूसरे वीडियो की मैं दिखा रही हूँ। ये सेम तरीके से आपको Golden Dust भी मार्केट में इजीली अवेलेबल है, आपको मिल जाएगी। और मैं एक्चुअली इसमें Golden Dust से ही डिज़ाइन करूँगी। और ये पहले बाइंडर आपको बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, नहीं तो बहुत पतली भी हो सकती है। आप थोड़ी सी ले लीजिए, पहले थोड़ी सी लेके उसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए ब्रश से। आप पानी का बिल्कुल यूज़ मत करें, इसमें सिर्फ बाइंडर को ही यूज़ करें। इसको पानी से मिक्स करके आप ड्रेस के ऊपर पेंट नहीं कर सकते, वो वॉश के बाद उतर जाएगी। और ये देखिए सेम प्रोसीड्योर से मैंने Golden Color को ऐसे कर लिया है। और कलर के लिए मैं यहाँ ब्रश ब्रश सॉरी मैं ब्रश या ज़ीरो नंबर की राउंड ब्रश यूज़ कर रही हूँ। ये छोटी छोटी बहुत ही आसान टाइप की डिज़ाइन है, एक दिया टाइप डिज़ाइन है। और इसको आपको क्या करना है, ऑल ओवर आपको नेक के साइड पे कर लेना है इस डिज़ाइन को। बहुत सिंपल है। और इसको होने के बाद आपको क्या करना है, आपको इस तरीके से फ्लावर को डिज़ाइन करना है। एक फ्लावर में चार पत्ती होगी, ज़्यादा नहीं। और एक पत्ती होने के बाद तुरंत ही आपको स्प्रेड करना है। आप ज़्यादा टाइम लेंगे स्प्रेड करने में तो क्या होगा, वो स्प्रेड नहीं होगा, वो बहुत ड्राई हो जाएगी फिर। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं आपको फ्लावर को स्प्रेड करना है। आप चाहे तो ये, ये इस टाइप के फ्लावर को आप पाँच छः पत्ती भी बना सकते हैं, बट मैं ज़्यादा नहीं बनाऊंगी, ये चार पत्ती करके ही बनाऊंगी। और फ्लावर के सेंटर पे एक छोटी सी सर्कल कर लीजिए। तो इस तरीके से आपको फ्लावर भी कर सकते हैं। ये सारे पत्ती पहले बना के उसके बाद भी आप स्प्रेड कर सकते हैं, बट बहुत जल्दी करना है। इसमें क्या होगा, नहीं तो स्प्रेड नहीं होगा। आप देखिए इसमें थोड़ा कम हो रहा है। और ये डिज़ाइन आपको जितना ब्रॉड चाहिए आप उतना ज़्यादा फ्लावर बना सकते हैं। और अगर आपको ये डस्ट कलर से थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि इसको मिक्स करना है ये सब, तो आप पर्ल मेटालिक कलर का भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी मार्केट में बहुत इजीली मिल जाएगी। उसमें भी आपको ग्लिटरी शाइन ऐसे मिलेगी। बट ऑनेस्टली बोल रही हूँ, ये Golden Dust या सिल्वर डस्ट अगर मिक्स करके जो कलर होती है उसमें शाइन बहुत ही ज़्यादा है। पर्ल मेटालिक कलर में इतना शाइन नहीं होती है, मैंने बहुत बार यूज़ किया है, इसमें बहुत ही ज़्यादा शाइन होती है, आपको ये ज़्यादा पसंद आएगी।
और आफ्टर वॉश ये कुछ भी नहीं होता है क्योंकि पहले बहुत बार मैंने ये डिज़ाइन कर चुकी हूँ इससे और उसको मैं वॉश भी किया है, बट कुछ नहीं होता है। बट इसको आपको मशीन के अंदर बिल्कुल मत डालिए, इसको आपको हाथ से ही वॉश करना है। आप कोई भी माइल्ड डिटर्जेंट इजी शैम्पू से आप वॉश कर सकते हैं। और यहाँ देखिए लीव्स करना है। सेम मैं बोल रही हूँ ना, ये बहुत ही आसान डिज़ाइन है, बट देख के एकदम से लगता है बहुत ही टफ होगा, ऐसा कुछ नहीं है। सबको पहले आपको अच्छे से पेंसिल से, सॉरी ब्रश से आउटलाइन कर लेना है और उसके बाद बहुत जल्दी आपको कलर को स्प्रेड कर लेना है। देखिए इस तरीके से। तो अब सारे लीव्स को पेंट करना है क्योंकि फ्लावर ऑलरेडी सब बन चुकी है। और ये ड्रेस मेरी रेयॉन सिल्क है और ये थोड़ी सी थिक टाइप की ये कपड़ा है। आप कॉटन के ऊपर भी Dust Color से कर सकते हैं और कोई भी सिल्क के ऊपर Dust Color से कर सकते हैं। आपको बिल्कुल स्प्रेड होने की कोई डर नहीं है, कुछ नहीं होगा। আর বাঙালি হলে আমাকে বাংলাতে কমেন্ট করতে পারো, তোমরা কি জানতে চাও আমাকে সব বলতে পারো, আমি বাংলাতেই সমস্ত প্রশ্নের উত্তর দেবো। আর বাংলাতে আমার একটা ভ্লগের চ্যানেল আছে, দেখো লিঙ্কটা ডিসক্রিপশানে আছে, ওটা দেখতে পারো, ভালো লাগবে আমি, আমার মনে হয় তোমাদের। और एक्स्ट्रा एक दो लीव्स भी बना सकते हैं। और ये सबसे अच्छा होगा अगर आप ज़ीरो नंबर राउंड ब्रश यूज़ करते हैं और फ्लैट ब्रश आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। तो पहले हमने नेक के ऊपर जो डिज़ाइन की थी साइड पे, उस डिज़ाइन को ही इसमें थोड़ा-थोड़ा करना है क्योंकि एक मिक्स और मैच भी हो जाएगी। <laughs> वो डिज़ाइन आपको अलग नहीं लगेगा फिर। बहुत ही आसान है, इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपको इस टाइप की वीडियोस देखना पसंद है तो। और आप किस टाइप की डिज़ाइन देखना पसंद करते हैं वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अब यहाँ ना मुझे थोड़ी-थोड़ी खाली लग रही थी तो मैंने सोचा यहाँ एक छोटी-छोटी डॉट कर लेती हूँ। ये करने के बाद और ज़्यादा अच्छा लग रहा है। आप अगर आपको नहीं पसंद है इतना ज़्यादा तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। देखिए ये है after complete. Thank you so much for watching this video. ये देख सकती है कितनी खूबसूरत लग रही है। Thank you, bye.